सभी साथियों को नमस्कार। एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल Shiksha Samachar में हार्दिक स्वागत। साथियों, आज हम लोग GPA प्रपोजल यानी सामूहिक दुर्घटना बीमा की जो स्लेब में बदलाव हुआ है, यानी 18 अप्रैल 2022 को राजस्थान सरकार वित्त विभाग ने एक जारी किया है आदेश, उसमें उन्होंने GPA की जो रेट्स हैं यानी जो स्लैब्स हैं उन स्लैब में बदलाव कर दिया गया है। जो राशि पहले कटौती की जानी थी उसमें बदलाव हुआ है। तो हम लोग इस वीडियो में जानेंगे क्या बदलाव हुआ है, क्या हम लोगों को है वो GPA प्रपोजल दोबारा से सबमिट करना है, डीडीओ लोगों को क्या कार्रवाई करनी होगी, आम कर्मचारी को क्या करना होगा। सभी लोगों के मन में एक सवाल सा है कि हम लोग अब इसमें क्या करेंगे, कैसे कटौती होगी। तो हम लोग सारी चीज़ें उस आदेश पर और प्रैक्टिकल करके SSO आईडी से जी SIPF पोर्टल पे जाके वहाँ ट्राई करेंगे क्या होता है, दोबारा हो पाता है कि नहीं हो पाता है, वहाँ क्या प्रोसेस है, आदेश में क्या लिखा गया है। तो हम लोग सारी चीज़ें इस वीडियो में विस्तार से जानेंगे। वीडियो प्रारंभ करने से पहले मैं निवेदन करना चाहूँगा, यदि आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब अवश्य करिएगा साथियों। चलिए सीधा हम लोग उस आदेश पे चलते हैं। ये आदेश जारी हुआ है अठारह तारीख को। राजस्थान सरकार वित्त बीमा विभाग द्वारा आदेश हुआ है अठारह चार दो हज़ार बाईस को। आदेश के तहत यहाँ हम लोग देख पा रहे हैं किसी एक श्रेणी का आप लोगों को इसमें से चयन करना है। यदि आप पाँच लाख रुपए तक का बीमा करवाना चाह रहे हैं तो वो निःशुल्क रहेगा। इसकी राशि पहले दो सौ बीस रुपये थी, इसको निःशुल्क कर दिया गया है। कार्मिक की वेतन से किसी प्रकार की कोई कटौती नहीं की जाएगी। यहाँ मैं स्पष्ट कर देना चाह रहा हूँ, जिस किसी भाई ने दो सौ बीस रुपये जो पहले कटौती होती थी वो यदि सेलेक्ट कर रखी है तो उसको है वो किसी प्रकार का कुछ भी अपनी SSO आईडी से करने की आवश्यकता नहीं है, वो निःशुल्क होगा, उसके दो सौ बीस रुपये नहीं काटे जाएंगे। उसमें है वो राज्य सरकार द्वारा तीन सौ पचास रुपये वहन किए जाएंगे। यदि कोई कार्मिक दस हज़ार सॉरी दस लाख रुपए का insurance करवाना चाह रहा है तो उसको साढ़े तीन सौ रुपये कटवाने होंगे, बीस लाख के लिए एक हज़ार पचास और तीस लाख के लिए एक हज़ार सात सौ पचास। इसमें प्रत्येक स्लैब में तीन सौ पचास रुपये गवर्नमेंट की तरफ से है वो वहन किए जाएंगे। तो ये तो थी नई स्लैब की बात। राजस्थान कैडर के अखिल भारतीय सेवा के समस्त अधिकारी सहित राज्य सरकार के समस्त कर्मचारी एवं अधिकारियों के माह अप्रैल दे मई 2022 के वेतन से अधिकारी कर्मचारी द्वारा उपरोक्त तालिका में से चयनित श्रेणी के अनुसार प्रीमियम की कटौती की जाएगी। ये तालिका पहले कुछ और थी, अब 18 तारीख का आदेश आया तो कुछ और हो गई है। समस्त आहरण एवं वितरण अधिकारी डीडीओ को उनके समस्त अधिकारी कर्मचारियों के वेतन से Paymanager पोर्टल, ई ग्रास पोर्टल, PRI Paymanager पोर्टल के माध्यम से कार्मिक द्वारा चयनित श्रेणी के अनुसार कटौती करेंगे। प्रतिनियुक्ति पर कार्यरत राज्य सरकार के अधिकारियों कर्मचारियों की भी उक्त कटौती राशि साधारण बीमा निधि मद से जमा की जाएगी। यानी इस आदेश में जो कुछ भी लिखा है उस पर हम लोग अच्छी तरह से समझ पा रहे हैं कि ये आपको क्या करना है। समस्त आहरण वितरण के दौरान उनके समस्त अधिकारी कर्मचारियों से SIPF पोर्टल से प्रस्ताव पत्र की पूर्ति कराया जाना व उपरोक्त तालिका में से किसी भी एक श्रेणी का चयन कराया जाना आवश्यक है।
यानी आपने यदि SIPF पोर्टल पर कभी भी, यानी आज से एक साल या दो साल पहले यदि आपने भरा है और इस साल नहीं भी भरा है तो टेंशन करने की आवश्यकता नहीं है। जिन कार्मिकों द्वारा गत वर्ष SIPF पोर्टल पर ऑनलाइन प्रस्ताव पत्र पूर्ति किया जा चुका है तथा जिन्हें वर्तमान में न तो मनोनयन परिवर्तन करना है, यानी न नॉमिनी अपने को कोई चेंज करना है और न ही श्रेणी के विकल्प, श्रेणी यानी ये जो ऊपर स्लैब दे रखी थी चार, उनमें से कोई परिवर्तन करना है तो उन्हें ऑनलाइन प्रस्ताव भरना आवश्यक नहीं है। ऐसी स्थिति में आहरण वितरण अधिकारी गत वर्ष कार्मिक द्वारा दिए गए श्रेणी के विकल्प के अनुसार ही कार्मिक के वेतन से प्रीमियम कटौती किया जाना सुनिश्चित करेंगे। कार्मिक द्वारा दिए गए विकल्प के अनुसार प्रीमियम कटौती करने का पूर्ण उत्तरदायित्व संबंधित आहरण वितरण अधिकारी होगा। यहाँ कुछ लोग ये कन्फ्यूजन होते हैं, डीडीओ महोदय भी ये कन्फ्यूजन होते हैं कि पिछले साल हमने कितनी काटी थी। तो ये है वो आप जो पुराना पोर्टल है उससे देख पा रहे हैं और नए वाले पोर्टल पर इस साल जिन्होंने GPA प्रपोजल भरा है वो सीधा डीडीओ की आईडी पे शो नहीं करता है, सीधा स्टेट लेवल पे चला जाता है। ऐसे कार्मिक जिनके द्वारा गत वर्ष कोई विकल्प नहीं देने पर उनका प्रीमियम पूर्वानुसार दो सौ बीस रुपये काटा गया था, यदि वे कार्मिक इस बार भी कोई विकल्प प्रस्तुत नहीं करते हैं तो उनकी कोई प्रीमियम कटौती आहरण वितरण के द्वारा नहीं की जाएगी और उन्हें श्रेणी एक के तहत पाँच लाख रुपए का बीमा धन का कवर प्राप्त होगा। यानी जिन्होंने 220 का प्रस्ताव भरा है उसके किसी प्रकार की कटौती नहीं होगी। ठीक है साथियों, तो ये तो इस, इस आदेश की मोटा मोटी बात है। अब हम लोग चलते हैं SIPF पोर्टल पे, वहाँ देखते हैं वहाँ क्या है। आप अपनी SSO ID और पासवर्ड लगा के जब लॉगिन होंगे तो यहाँ सिटीजन ऐप्स में आपके सामने state insurance and provident fund जो ऐप आ रहा है वो यदि शो नहीं होता तो यहाँ अदर एक्टिव ऐप में जाकर के यहाँ सर्च करें तो यहाँ आपके सामने ये ऐप आ जाएगा। इस ऐप पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने SIPF का होम पेज खुलेगा, उसमें आपको एक पॉपअप शो करेगा, उस पॉपअप को आपको है वो हटा देना है, क्लोज कर देना है। ठीक है साथियों, यहाँ सीधे साइड की दिक्कत की वजह से ये आपके सामने समस्याएं कर सकता है, लेकिन आप जैसे ही इस GPA प्रपोजल पे क्लिक करें ये GPA प्रपोजल खुलेगा। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने एक मैसेज शो होगा। यदि आप पहली बार कर रहे हैं तो ये मैसेज शो नहीं होगा, और यदि आप दोबारा कर रहे हैं, you have already submitted application in this financial year 2022-23, do you want to print, okay. यदि आप प्रिंट, यदि आपने पहले सबमिट कर दिया है तो दोबारा सबमिट नहीं होगा। यदि कोई साथी के मन में ये आया है कि यार मैंने पहले कम किया था और अब मैं इसको बढ़ा दूं, तो वो बढ़ा नहीं पाएंगे और ना कम कर पाएंगे। आपने यदि इस वित्त वर्ष में एक बार ही GPA प्रपोजल सबमिट कर दिया है तो उसमें बदलाव संभव नहीं है साथियों। और यदि किसी ने इस साल बदलाव नहीं किया है और वो अभी चाह रहे हैं कि मैं कुछ चेंज कर दूं, तो वो अभी चेंज कर सकते हैं, नया भर सकते हैं। देखिए साथियों, पहले मैंने चौदह सौ रुपये का भरा था, यानी बीमित किस्त है वो चौदह सौ रुपये थी, उसमें से अब एक हज़ार पचास रुपये मेरे वेतन से काटे जाएंगे और तीन सौ पचास रुपये सरकार द्वारा वहन किया जाएगा। इस तरह से बीस लाख रुपये का बीमा होगा। यदि किसी साथी ने दो सौ बीस रुपये का भरा था तो यहाँ दो सौ बीस रुपये आएगा और कर्मचारी के लिए जीरो आएगा और गवर्नमेंट के लिए तीन सौ पचास आएगा।
यदि किसी साथी ने पहले 700 किया था तो यहाँ टोटल 700 आएगा, यहाँ 350 कर्मचारी के वेतन से कटेंगे और 350 है वो कर्मचारी के वेतन से काटे जाएंगे और 350 गवर्नमेंट द्वारा वहन किया जाएगा। ठीक है साथियों, यानी ये स्थिति स्पष्ट है, जिन्होंने GPA प्रपोजल 2022-23 में सबमिट कर दिया है उनको दोबारा से सबमिट करने की आवश्यकता नहीं है, वो दोबारा सबमिट नहीं कर सकते हैं। इसलिए आप लोग निश्चित रहें। आपने यदि अपने डीडीओ के पास दे दिया है तो वो डीडीओ महोदय उसमें से जितना आपने दिया है उसमें से 350 रुपये घटा करके आपके सैलरी से काटेंगे। यदि आपने 2100 रुपये दिया तो उसमें से 350 कटा के 1750 रुपये है वो डीडीओ महोदय द्वारा आपके वेतन से कटौती की जाएगी। यानी मोटा मोटी बात यह है कि किसी भी व्यक्ति को जिसने इस बार भर दिया है और जिसने इस बार नहीं भी भरा और वो पिछला ही रखना चाह रहा है और वो बदलाव नहीं चाह रहे हैं कि किसी प्रकार का स्लेब में और अपने नॉमिनी में, तो उनको दोबारा से भरने की आवश्यकता नहीं है साथियों। ठीक है, आप ये अब काम डीडीओ महोदय का है और यदि कोई कर्मचारी करना चाहें, पिछले साल आपने 220 कर रखे थे और इस साल आपने भरा ही नहीं था और आपके पास ये मौका है 21 तारीख तक का, 21 तारीख से पहले यदि आप कोई चेंज करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन जिन्होंने इस वर्ष भर दिया है वो किसी भी स्थिति में उसमें परिवर्तन नहीं कर पाएंगे। ठीक है साथियों, ये बार बार मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि काफ़ी साथियों के मेरे पास कॉल भी आ रहे हैं, क्या हम लोगों को ये GPA प्रपोजल दोबारा भरना होगा, क्या हमें इसमें क्या करना होगा, हम हमारी स्लैब पहले कम थी अब उसको हम बढ़ाना चाह रहे हैं, या पहले मैंने यार ज़्यादा सेलेक्ट कर लिया अब उसको कम करना चाह रहा हूँ। तो ये सारी स्थिति ये है कि आप लोग उसमें कोई बदलाव नहीं कर पाएंगे। आपने यदि इस वित्त वर्ष में भर दिया है तो दोबारा नहीं भरा जा सकेगा। ठीक है साथियों, तो ये था 18 अप्रैल को आदेश जारी हुआ SIPF डिपार्टमेंट द्वारा, उसके बारे में हम लोगों ने इस वीडियो में विस्तार से चर्चा करी। ठीक है साथियों, आपका सहयोग ऐसे ही बना रहे।